Hello friends, welcome to my YouTube channel Large Animal Vet. मौसम चाहे कोई भी हो, चाहे गर्मियों का हो, सर्दियों का हो या बरसात का हो, तो पशु के डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड समस्याएं किसी भी मौसम में आ सकती है। जैसे कि पशुओं में कभी-कभी जो गोबर है वो बहुत ज़्यादा हार्ड आने लगता है, पशु को गोबर करने में कठिनाई होने लगती है। इसी के साथ-साथ इसके उल्टा जो कंडीशन है कि पशु का जो गोबर है वो पतला आने लगता है और उसका बहुत बार ट्रीटमेंट करने के बाद भी कोई रिस्पांस नहीं मिलता है। उसको दो तीन दिन या पाँच दिन एंटीबायोटिक लगाने के बाद या ओरल एंटीबायोटिक उसको खिलाने के बाद भी उसमें कोई इम्प्रूवमेंट हमें नहीं देखने को मिलता है। तो पशुओं में जो गोबर पतला आता है उसके क्या कारण हो सकते हैं, तो उसका इलाज हमें किस तरह से करना चाहिए, खास करके जब हमें किसी भी ट्रीटमेंट को जैसे कि एंटीबायोटिक को कोई भी रिस्पांस नहीं मिल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में अगर पशु बार लगातार पतला गोबर कर रहा है तो उसका हमें कारण ढूंढना है और उसका अच्छे से निदान करना है ताकि पशु जल्दी से जल्दी रिकवर हो जाए। तो उसके क्या कारण हो सकते हैं, एंटीबायोटिक देने के बाद भी उसको क्यों नहीं रिस्पॉन्स मिल रहा है और हमें उसका क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, इसके बारे में आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुनें ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो हर पशुपालक ने इस समस्या को कभी ना कभी फेस किया हुआ होता है कि पशु का गोबर या तो एकदम हार्ड आ रहा है या फिर लूज आ रहा है। कई दिनों से पशु पतला गोबर कर रहा है जो ट्रीटमेंट करने के बाद भी उसको कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। तो जनरली अगर हम देखें तो पशु जब हार्ड गोबर करता है, यानी कि उसकी कंसिस्टेंसी जो है वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है गोबर की, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो कारण होता है कि उसके डाइट में जो प्रोटीन की मात्रा होती है वो हम कम दे रहे हैं। और दूसरा ये कि उसको जो पीने के लिए पानी एनी टाइम अवेलेबल होना चाहिए तो वो उसको नहीं मिल रहा है। तो मतलब कि उसके अगर इसमें पीने का पानी नहीं मिल रहा है और उसके डाइट में प्रोटीन की कमी है तो ज़्यादातर केसेस में वहाँ पर गोबर जो है वो हार्ड आने लगता है। लेकिन जब गोबर पशु का पतला आने लगता है और वो ट्रीटमेंट को रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, तो वहाँ पर हमें क्या करना चाहिए। जब पशु पतला गोबर कई दिनों से लगातार कर रहा है और वो ट्रीटमेंट को रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, तो हमें सबसे पहले ये देखना है कि पशु का जो गोबर है उसकी कंसिस्टेंसी है जो वो लूज क्यों हो रही है। तो उसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि हम जो पशु को फीड प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसमें हो सकता है कि फंगस ग्रोथ हो गई हो। जैसे कि हम कुछ जो सूखा हुआ चारा पशु के लिए स्टोर करके रखते हैं तो बहुत बार उसमें क्या होता है कि उस पर फंगस की ग्रोथ हो जाती है। कई बार ऐसा होता है कि जो चारा है वो सड़ने लगता है, गलने लगता है। तो ऐसा अगर चारा हम फंगस की ग्रोथ वाला या सड़ा गला चारा जिसे हम रॉटन फीड कहते हैं, ऐसा अगर हम पशु को देते हैं तो वो भी एक कारण होता है कि पशु में पतला गोबर आने लगता है। इसके साथ साथ पशु को हम ज़्यादा मात्रा में अगर ग्रेन्स दे रहे हैं तो उसके जो रुमेन की पीएच है वो एसिडिक हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में भी पशु पतला गोबर करने लगता है। और ऐसी सिचुएशन में हमें उसकी पीएच जो रुमेन की होती है उसका चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन अगर हम पशु को ग्रेन्स डाइट में उसके नहीं दे रहे हैं, ज़्यादा मात्रा में नहीं दे रहे हैं या बिल्कुल भी नहीं दे रहे हैं, फिर भी अगर पशु पतला गोबर कर रहा है तो हमें उसका ट्रीटमेंट किस तरह से करना चाहिए। अगर हमें पता है कि हम पशु को ज़्यादा मात्रा में ग्रेन दे रहे हैं और ऐसे में अगर पशु का जो गोबर है वो पतला आ रहा है, तो सबसे पहले हमें जो उसके डाइट में हम कॉन्सेंट्रेट दे रहे हैं या ग्रेन्स दे रहे हैं उसकी क्वांटिटी को हमें कम करना है। और अगर ग्रेन्स नहीं दे रहे हैं फिर भी पशु लगातार पतला गोबर कर रहा है तो ऐसे में हमें क्या करना है। तो जब ऐसी सिचुएशन होती है, हमें पता होता है कि हम अपने पशु को जो फीड दे रहे हैं या जो चारा उसको खिला रहे हैं उस पर फंगस ग्रोथ है, वो कभी-कभी सड़ा गला चारा भी उसके खाने में जा रहा है, तो या फिर उसके जो डाइट है उसमें ग्रेन की मात्रा जो है वो ज़्यादा है, तो ऐसी कंडीशन में हम, जैसा कि आप ये मेरे हाथ में पाउडर देख रहे हैं आयु बफ नाम से, तो इस पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पाउडर को हम 500 ग्राम से लेकर 1 केजी तक जो फीड होता है उसका, तो 100 केजी फीड में हम इसको एक पूरे पैकेट को मिलाकर उस पशु को रोज़ थोड़ा-थोड़ा खिला सकते हैं, तो उससे ये प्रॉब्लम बंद हो जाएगा। इसके साथ ही अगर हम फीड में नहीं मिलाते हैं तो 20 ग्राम से लेकर 50 ग्राम तक हर एक पशु को एक दिन हमें 20 से 50 ग्राम डेली उसको देना है, तो ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी।
तो इस पाउडर के अंदर ये जो आयुबॉप पाउडर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, इस पाउडर के अंदर सोडियम बाइकार्बोनेट भी है, मैग्नीशियम ऑक्साइड भी है और लाइव ईस्ट कल्चर भी है। तो अगर जो फंगस की वजह से पशु में लूज मोशन हो रहा है, जो फंगल टॉक्सिन्स होते हैं उसकी वजह से पशु के लीवर पर भी इफ़ेक्ट होता है, तो ये उसको न्यूट्रलाइज करने का काम करता है और रुमेन की पीएच को भी मेंटेन रखता है। तो इस पाउडर से हमारी ये लूज मोशन की या फिर जिसे हम पशु में पतला गोबर आना कहते हैं, तो उसकी समस्या से हमें छुटकारा मिल सकता है। जब पशु का खाना पीना भी नॉर्मल है, हम उसके खाने में एक्स्ट्रा ग्रेन्स भी उसको नहीं दे रहे हैं या सड़ा गला जो चारा होता है वो भी उसको नहीं दे रहे हैं, फिर भी पशु में अगर लूज मोशन हो रही है यानी कि गोबर पतला आ रहा है, तो उस टाइम हमें, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बैलेंसोल नाम से जो पाउडर आता है, तो इस पाउडर का ऐसे कंडीशन में हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, क्योंकि ये इंटेस्टाइन की जो हेल्थ होती है उसके लिए, इंटेस्टाइन के लिए बहुत ही अच्छा पाउडर होता है। इसके साथ साथ ये पशु की इम्यूनिटी बढ़ाने में भी काम करता है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Balansol Powder ये 100 ग्राम का एक सैसे आता है। तो इसको हमें 2 लीटर गुनगुने पानी में मिलाकर पशु को पिलाना है। तो ये हमें 12 घंटे के अंतराल से पिलाना होता है फिर से। तो अगर एक हम सुबह पिला देते हैं तो एक शाम को पिलाना है। ऐसे हमें लगातार 2 से 3 दिन तक इस पाउडर को पशु को देना है, तो इस प्रॉब्लम से हमें 100% छुटकारा मिल जाएगा। या फिर इसकी जगह जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं Latifur Powder जो आता है, तो इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको भी एक एक सैशे सुबह और शाम कंटिन्यू हमें 3 दिन तक देना है। तो इसमें जैसे कि अगर रुमेन की पीएच कम या ज़्यादा हो गई हो, पशु अगर किसी इन्वायरमेंटल या फिर ट्रैवलिंग की वजह से स्ट्रेस में हो, या रुमेन की पीएच किसी और वजह से गड़बड़ा गई हो, रुमेन माइक्रोफ्लोरा का जो बैलेंस होता है वो गड़बड़ा गया हो, तो उसकी वजह से अगर पशु ऑफ फीड चला गया हो, गोबर जो है वो पतला कर रहा हो, उसका खाना पीना कम हो गया हो, तो ऐसी कंडीशन में इस Latifur Powder का भी हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो इस तरह से हम जो Latifur Powder है या फिर Balansol Powder है, इससे उपयोग में लेकर हम उसके कंडीशन के अनुसार किसी एक पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने एक पाउडर आपको पहले भी दिखाया था आयुबफ, उसका भी आप इस्तेमाल करते सकते हैं। और अगर पशु को बहुत ज़्यादा दिन से गोबर पतला आ रहा है तो उसमें डिहाइड्रेशन होने के भी चांसेस है, तो ऐसी कंडीशन में आप उसको जो इलेक्ट्रोलाइट का लिक्विड आता है या पाउडर आते हैं। जैसे कि आप मेरे हाथ में ये यूनिक लिक्विड देख रहे हैं, तो ये ऐसे इलेक्ट्रोलाइट के बहुत सारे लिक्विड और पाउडर्स आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे। तो इस लिक्विड को हमें 50 से 100 एम एल पीने के पानी में मिलाकर पशु को पिलाना है और साथ में इस बात का भी ध्यान रखना है कि पशु को एनी टाइम यानी कि चौबीसों घंटे पीने के लिए क्लीन वाटर वहाँ पर अवेलेबल होना चाहिए। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो इन सारी चीज़ों को आप करके जो पशु के लूज मोशन होते हैं या फिर जो पतला गोबर आता है तो उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।